फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका YouTube channel study with tiger. दोस्तों, यदि आप इस चैनल पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। तो दोस्तों, आपके लिए खुशखबरी है, जो पिछली बार UPSSSC PET का एग्ज़ाम दिया था उन्होंने, अभी तक उसका वैलिडिटी जो है वो ख़त्म होने वाला था, तो उसका जो न्यूज़ है वो निकल के आ रही है। तो क्या है उसका हम आइए देखते हैं, ठीक है। तो उसको आपको कैसे देखना है, तो ये तो आपका UPSSSC का साइट हो गया, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे तो मैं पूरी खबर आपको पढ़ के सुनाए दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे UPSSSC news के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए UPSSSC news, खुशखबरी आयोग वैधता पेट की वैधता बढ़ाने पर अंतिम फैसला, अब एक साल की जगह इतनी और वैधता बढ़ी। तो कितनी बढ़ी है उसके बारे में हम डिटेल में देखेंगे, ठीक है। तो UPSSSC news खुशखबरी आयोग ये हो गया, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो जो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 का आयोजन 24 अगस्त 2021 को हुआ था, जहाँ पर 18 से 19 लाख अभ्यर्थी इसमें शामिल सम्मिलित हुए थे। बता दें 27 अक्टूबर 2022 को उनके प्रमाण पत्र की वैलिडिटी खत्म होने वाली है। तो 27 अक्टूबर को वैलिडिटी ख़त्म हो जाएगी, एक साल हो जाएगा। लेकिन इन अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी आयोग की तरफ से खुशखबरी आ चुकी है, जो कि पेट की वैधता बढ़ाने संबंधी है। तो खबर विस्तार से पढ़ें, ठीक है। तो इन्होंने खबर को टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिए। और UPSSSC latest news, तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से 2021 के आधार पर तीन से चार बड़े विज्ञापन जारी किए जाने की तैयारियां चल रही है। तो तीन से चार आपके विज्ञापन आने वाले हैं। बता दें इन विज्ञापनों में आंतरिक प्रक्रिया में काफ़ी देरी की वजह से यह विज्ञापन पर अभी तक फैसला नहीं हो पाया, लेकिन जैसे जैसे मामला सुलझ रहा है विज्ञापन को लेकर, वैसे वैसे आयोग विज्ञापन जारी करने जा रहा है। ऐसे में आयोग सोच रहा है कि 27 अक्टूबर तो नज़दीक है, लेकिन 27 अक्टूबर को 2021 की वैधता खत्म हो जाएगी। आयोग ने मीटिंग के दौरान यह फैसला लिया है कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा तीन माह और बढ़ाई जा सकती है, यानी कि जनवरी तक रह सकती है। वैधता जो भी भर्तियों का विज्ञापन है वह सभी अभ्यर्थी नई भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी अपने इधर निकलेगा वैकेंसी तो वो सभी लोग वैध होंगे, क्योंकि ये आपका जनवरी तक के लिए वैलिड मान लिया गया है, ठीक है। तब तक ये परीक्षा हो जाएगी, जो नया पेट है उसका रिज़ल्ट भी आएगा, तो उसका हो सकता है रिज़ल्ट जनवरी तक दे, तो ये कंटिन्यू आपका एक साल का चलता रहेगा, ठीक है।
लेटेस्ट न्यूज़ टुडे, उन तमाम अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी वाली बात है जो कि नई भर्ती के लिए इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि pet 2021 के आधार पर चार बड़े विज्ञापन जारी किए जाने की आयोग की तैयारियां चल रही हैं। बता दें, इन सभी विज्ञापनों में नौ से दस हज़ार पद रहने वाले हैं, जिसमें agriculture technical assistant, accountant assistant, one रक्षक, दरोगा भर्ती व जूनियर असिस्टेंट, इन सभी पदों पर विज्ञापन जारी होने जा रहा है। तो ऐसे में आप सभी के लिए एक बड़ी, एक बार फिर बेहतरीन मौका मिलने जा रहा है, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है और आप के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो खुशखबरी निकल के आ रही थी, तो तीन महीने का आपका जो है वो आपका आयोग ने बढ़ा दिया, उसका नोटिस जल्द ही आपको साइट पे देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा मॉडिफाई सबमिट एप्लीकेशन, जैसे मॉडिफाई ई डब्ल्यू एस डिटेल है, है ना, तो ऐसे ही वो भी आपका आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एक अथोराइज आपका नोटिस आ जाएगा यहाँ पे। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, और यदि आप रीजनिंग हमारे चैनल पे चाहें तो वहाँ पे पढ़ सकते हैं, क्योंकि रीजनिंग की काफ़ी वीडियो हमारे चैनल पे आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो thank you friends for watching my video. जय हिंद, जय भारत।